Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो डेली आपको EduTeria Bihar daroga practice set जो कि वॉल्यूम वन आया है उसे आपको प्रैक्टिस सेट करवाया जा रहा है, जिसमें आज आपका प्रैक्टिस सेट होने वाला है फोर नंबर। टोटल इसमें जो है पंद्रह प्रैक्टिस सेट दिया गया है और आज हम चार नंबर प्रैक्टिस सेट को करने वाले हैं। ये प्रैक्टिस सेट जो है आपके लिए Bihar daroga प्री एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें जो आप देखेंगे कि यहाँ जो टोटल पंद्रह प्रैक्टिस सेट है इसमें आपको तीन प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस सेट भी दे दिया गया है ताकि आप लोगों को प्रैक्टिस सेट लगाने में आसान हो और आप लोग क्वेश्चन का लेवल समझ पाएँ। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं और प्रैक्टिस सेट नंबर फोर को देखते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका आज का प्रैक्टिस सेट नंबर फोर। तो इसे स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न है आपका कि हेलिना टैंक रोधी मिसाइल को किस देश ने विकसित किया? तो हेलिना जो टैंक रोधी मिसाइल है इसे विकसित किया है किसने? अपना भारत ने। हेलिना एक टैंक रोधी मिसाइल है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। हेलिना क्या है? एक टैंक रोधी मिसाइल है जो कि भारत में विकसित किया गया है। और पिनाक जो है, पिनाक भारत में निर्मित पहला स्वदेशी रॉकेट है, इसे भी याद रखिएगा। पिनाक भारत का पहला स्वदेशी रॉकेट है। अगला प्रश्न है दो नंबर, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो नीति आयोग के नए सीईओ बात करें तो वी वी आर सुब्रमण्यम है। सुमन बेरी जो है ये उपाध्यक्ष हैं। सुमन बेरी क्या है? उपाध्यक्ष हैं और CEO V B V R Subrahmanyam है। तर्कस फोर अभ्यास, तर्कस फोर युद्धाभ्यास 2023 किन देशों के मध्य आयोजित किया गया? तो तर्कस फोर युद्धाभ्यास 2023 जो आयोजित किया गया है यह किया गया भारत और अमेरिका के बीच। तर्कस फोर युद्धाभ्यास 2023 का आयोजन चेन्नई में किया गया। कहाँ पे किया गया? चेन्नई में किया गया। और याद रखिएगा कि जो यह जो है थल सेना का अभ्यास है जो भारत तथा अमेरिका के मध्य हर वर्ष आयोजित किया जाता है और 2023 में इसका जो था ये छठवां संस्करण था, छठवां संस्करण था। फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट की शुरुआत किस राज्य द्वारा किया गया? फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट की शुरुआत जो किया गया आंध्र प्रदेश के द्वारा। फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट की शुरुआत आंध्र प्रदेश राज्य के द्वारा किया गया। ग्रामीण आबादी में लोगों के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में से एक डॉक्टर को प्रत्येक वार्ड में उपलब्ध कराने के उद्देश्य से जो है आंध्र प्रदेश सरकार ने इस योजना की शुरुआत की है। पाँच नंबर प्रश्न है, इसरो ने अपना पहला निजी रॉकेट किस नाम से लॉन्च किया? तो इसरो का पहला अपना निजी रॉकेट जो है इसे लॉन्च किया है विक्रम फाइव के नाम से। विक्रम फाइव के नाम से लॉन्च किया है इसरो ने। इसरो की स्थापना याद रखिएगा उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था और इसरो का जो हेडक्वार्टर है ये आपका बेंगलुरु में है। कहाँ पे है? बेंगलुरु में।
भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो भारत के जो अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं विघ्नेश एन आर। भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर विघ्नेश एन आर बने हैं। इनका संबंध चेन्नई से है। कहाँ से इनका संबंध? इनका संबंध चेन्नई से है। चेन्नई में गलत लिख रही थी, है ना, चेन्नई से है। एंड 79वें ग्रैंड मास्टर जो बने हैं, सेवेंटी नाइनवें ग्रैंड मास्टर गणेश एम हैं। गणेश एम जो है ये 79वें नंबर के हैं। और याद रखिएगा कौस्तव चटर्जी 78 नंबर के और ये जो है 80 नंबर के हैं। ठीक है, विघ्नेश एन 80, गणेश एम 79 और कौस्तव चटर्जी 78। अर्जुन पुरस्कार 2022 हेतु कुल कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया? तो अर्जुन पुरस्कार के लिए कुल 25 खिलाड़ियों का चयन किया गया। अर्जुन पुरस्कार 2022 के लिए 25 खिलाड़ियों का चयन किया गया। अर्जुन पुरस्कार के तहत खिलाड़ियों को जो है वो 15 लाख रुपया राशि दी जाती है और जबकि ध्यानचंद खेल रत्न में यह 25 लाख है। ध्यानचंद में कितना है? 25 लाख रुपया। पद्म भूषण पद्म भूषण 2023 से सम्मानित श्री कमलेश डी पटेल का संबंध किस क्षेत्र से है? तो पद्म भूषण 2023 से सम्मानित श्री कमलेश डी पटेल का संबंध हो जाएगा अध्यात्मवाद से। किससे? अध्यात्मवाद से। पद्म भूषण 2023 पुरस्कार कुल 9 नागरिकों को दिया गया और जिसमें कि श्री कमलेश डी पटेल का संबंध अध्यात्मवाद से है। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का शुभंकर है। तो पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का शुभंकर आशा है। क्या है? आशा। पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? मध्य प्रदेश में किया गया और ये जो है मध्य प्रदेश के कुल 8 शहर में किया गया और इसका शुभंकर आशा है। आशा चीता का नाम है, चीता का। और इसका थीम जो है हिंदुस्तान का दिल धड़का दो, ये इसका थीम है। हिंदुस्तान का दिल धड़का दो ये इसका थीम है। और इस खेल में प्रथम स्थान पर महाराष्ट्र रहा है। प्रथम स्थान पर कौन रहा है? महाराष्ट्र रहा है। पुस्तक तुम पहले क्यों नहीं आए के लेखक है। तो तुम पहले क्यों नहीं आए इस पुस्तक के लेखक कैलाश सत्यार्थी हैं। कौन है? कैलाश सत्यार्थी। बात करते हैं कैलाश सत्यार्थी का, तो इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है तुम पहले क्यों नहीं आए के लेखक नोबेल पुरस्कार विजेता हैं ये कैलाश सत्यार्थी। नए संसद भवन का डिजाइन किस कंपनी ने किया? तो नए संसद भवन का जो डिजाइन है ये किया गया है एचसीपी प्रोजेक्ट के द्वारा। नए संसद भवन का design SCP and planning company ने किया है, एचसीपी एंड प्लानिंग कंपनी ने। जबकि इसका निर्माण जो है निर्माण किया है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड के द्वारा।
बारह नंबर प्रश्न देखेंगे, सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य कब तक रखा गया? तो सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य रखा गया है 2025 तक। भारत सरकार ने ऑप्टिकल फाइबर बिछाने के लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु 2025 2025 का लक्ष्य रखा है, जबकि सेवा क्षेत्र में एक ट्रिलियन का लक्ष्य प्राप्त करने का लक्ष्य 2023 तक का है। सेवा के क्षेत्र में एक ट्रिलियन डॉलर प्राप्त करने का लक्ष्य कितना है? 2030 तक। सियोल शांति पुरस्कार 2022, सियोल शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो सियोल शांति पुरस्कार 2022 से टिम बर्नर्स ली को सम्मानित किया गया, टिम बर्नर्स ली को। यह जो है प्रति दो वर्ष पर दक्षिण कोरिया के द्वारा दिए जाने वाला सियोल शांति पुरस्कार हेतु डब्ल्यू डब्ल्यू खोजकर्ता टिम बर्नर्स ली को चुना गया, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू के खोजकर्ता हैं। 2018 में यह पुरस्कार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था। चौदह नंबर प्रश्न है कि एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन का निर्माण कहाँ किया गया? तो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन का निर्माण श्रीनगर में किया गया। जम्मू के श्रीनगर में जो है एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन का निर्माण किया गया है और इसका निर्माण पर्यटन को जो है आकर्षित करने के उद्देश्य से किया गया है। जुआरी ब्रिज को हाल ही के दिनों में चर्चा में सॉरी जुआरी ब्रिज जो हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा था संबंध है, तो जुआरी ब्रिज जो है गोवा से इसका संबंध है। एशिया का दूसरा सबसे लंबा केबल वाला आठ लेन का जुआरी पुल का संबंध गोवा से है। इस पुल की लंबाई 640 मीटर है, 640 मीटर। किस आईआईटी ने Wharton's Q five reimagine education award जीता है? तो आईआईटी ने Wharton's Q five reimagine education award जीता है आईआईटी मद्रास। किसने? आईआईटी मद्रास ने। आईआईटी मद्रास ने Wharton Q S reimagine education award जीता है और इस अवार्ड को शिक्षा का ऑस्कर भी कहा जाता है। इस अवार्ड को शिक्षा का ऑस्कर भी कहा जाता है। रक्षा मंत्रालय किसके द्वारा सॉरी रक्षा मंत्रालय किसके साथ डोर्नियर विमान खरीदने हेतु समझौता किया है? तो रक्षा मंत्रालय जो है ये डोर्नियर विमान खरीदने के लिए समझौता किया है एच ए एल के साथ। रक्षा मंत्रालय ने छः डोर्नियर विमान खरीदने के लिए एच ए एल के साथ समझौता किया है और इसके लिए छः सौ सड़सठ करोड़ रुपया खर्च किए जा रहे हैं। और एच ए एल का स्थापना कब हुआ था? तो 1940 में इसका स्थापना हुआ था एच ए एल का। हॉर्नबिल महोत्सव 2022 का आयोजन नागालैंड में किया गया, इसके उद्घाटनकर्ता कौन है? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाता है, पहला क्वेश्चन तो यही याद रखिएगा। और इसका उद्घाटन जो किया गया है जगदीप धनखड़ के द्वारा। यह जो है प्रतिवर्ष नागालैंड में मनाया जाता है और 1 से 10 दिसंबर 2022 तक चलने वाला इस महोत्सव का उद्घाटन उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने किया था।
जनवरी 2023 में भारतीय वायुसेना का कौन सा लड़ाकू विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया? तो जनवरी 2023 में भारतीय वायुसेना का जो लड़ाकू विमान था जिसका नाम था सुखोई 30 और मिराज 2000, इस दोनों को जो दोनों जो है ये क्षति हो गया था, दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जो कि मध्य प्रदेश के मुरैना में हो गया था। कहाँ? मध्य प्रदेश के मुरैना में। सुखोई 30 और मिराज 2000। मलेशिया ओपन 2023 बैडमिंटन का खिताब पुरुष एकल में किसने जीता? मलेशिया ओपन 2023 बैडमिंटन का खिताब पुरुष एकल में जीता है वो हो जाएंगे आपके विक्टर एक्सेल्सन। कौन है? Victor Axelsen. Malaysia open 2023 पुरुष एकल के विजेता डेनमार्क के विक्टर एक्सेल्सन हैं। कहाँ के हैं? डेनमार्क के हैं। और महिला एकल का खिताब पूछे तो अकाने यामागुची हैं जो जापान की हैं। अगला है महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने किसे हराकर जीता? तो महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने जो है दक्षिण अफ्रीका को हराकर जीता है, दक्षिण अफ्रीका को हराकर। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ पे किया गया? ये भी दक्षिण अफ्रीका में किया गया और 2024 में इसका आयोजन बांग्लादेश में किया जाएगा, 2024 में। 22 नंबर प्रश्न है कि मिस अर्थ 2022 का खिताब किसने जीता? तो मिस अर्थ 2022 का खिताब मीन सू चोई ने जीती है, मीन सू चोई ने। मिस अर्थ 2022 का खिताब मीन सू चोई ने जीती है। इनका संबंध दक्षिण कोरिया से है। कहाँ से? दक्षिण कोरिया की है ये, याद रखिएगा। अगला है हाल ही में H three N two virus चर्चा में रहा, इसका संबंध है। तो H three N two virus जो है ये चर्चा में रहा था और ये इन्फ्लुएंजा का वायरस है। वही एच वन एन वन रहता तो ये आपका हो जाता, क्या बोलते हैं उसको, स्वाइन फ्लू का, है ना। तो इसे आमतौर पर जो है हांगकांग फ्लू के नाम से भी जाना जाता है। एच थ्री एन टू को, इन्फ्लुएंजा वायरस को एच थ्री एन टू को जो है वो हांगकांग फ्लू के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है ऑस्कर से रिलेटेड। ऑस्कर 2023 हेतु भारत की ओर से कितने फिल्मों को शामिल किया गया? तो ऑस्कर 2023 के लिए भारत के दो फिल्मों को नामित किया गया, तीन, तीन शामिल हुआ, सॉरी तीन। ऑस्कर 2023 हेतु भारत की ओर से तीन फिल्म को शामिल किया गया था, जिसमें शॉर्ट फिल्म कैटेगरी में द एलिफेंट विस्पर्स ने बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड जीता था। हाल के दिनों में माउंट मेरापी ज्वालामुखी विस्फोट चर्चा में रहा, इसका संबंध किस देश से है? तो हाल के दिनों में माउंट मेरापी ज्वालामुखी विस्फोट चर्चा में रहा, इसका संबंध इंडोनेशिया से है, इंडोनेशिया से।
ये जो है हाल ही के दिनों में यहाँ पे विस्फोट हुआ है और यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि दुनिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी में से एक है। बाब अल मांडेव जल संधि किसे जोड़ती है? तो बाब अल बाब अल मांडेव जल संधि जो है यह जोड़ती है हिंद महासागर को लाल सागर से, हिंद महासागर को लाल सागर से। फारस की खाड़ी एवं ओमान की खाड़ी को हरमुज जल संधि जोड़ती है। हरमुज जल संधि किसको जोड़ती है? फारस की खाड़ी और ओमान खाड़ी को। निम्नलिखित में कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? तो भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी हिमाद्री श्रेणी है। हिमाद्री श्रेणी जो है ये भारत की सबसे नवीनतम पर्वत श्रेणी है। इससे इस श्रेणी का निर्माण जो है वो टार्सियर युग में हुआ था और यह एक नवीन मोरदार पर्वत का उदाहरण है। नवीन मोरदार पर्वत का उदाहरण है। मोर एवं पुराना किसकी सहायक नदी है? सॉरी पूर्णा। मोर एवं पूर्णा जो है यह ताप्ती की सहायक नदी है। किसकी? ताप्ती की। पूर्णा, बैतून, बैतून भी याद रखिएगा, बैतून और मोर, ये सभी जो है ताप्ती की सहायक नदी है। ताप्ती नदी जो है वो पश्चिमी भारत में बहने वाली नदी है। निम्नलिखित में कौन उदाहरण, सॉरी कौन नहीं, कोर इंडस्ट्रीज का उदाहरण है। निम्नलिखित में कौन कोर इंडस्ट्रीज का उदाहरण है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा कोयला, विद्युत, पेट्रोलियम, सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोर इंडस्ट्रीज से तात्पर्य यह होता है कि जिसका अर्थव्यवस्था पर गुणक प्रभाव पड़ता है। कोर क्षेत्रों में कोयला, विद्युत, कच्चा तेल, इस्पात, सीमेंट उद्योग ये सभी आ जाते हैं। अगला है बोरो जनजाति निवास करते हैं। तो बोरो जनजाति गारो पहाड़ी में निवास करते हैं। बोरो जनजाति गाड़ी, बोरो जनजाति जो है ये गारो पहाड़ी पर निवास करते हैं। वह मुख्य रूप से असम, मेघालय, मिजोरम में पाया जाता है और अमेज़न बेसिन की मुख्य जनजाति बोरो है, अमेज़न बेसिन की। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में कौन भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंजिकल है। कौन है? कुंजिकल। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंजिकल जलप्रपात है जो लगभग 455 मीटर ऊंचा है और यह कर्नाटक में बराह नदी पर स्थित है। कर्नाटक में बराह नदी पर स्थित है। बत्तीस नंबर प्रश्न देखेंगे। बत्तीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी से हुआ है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा बैरन द्वीप। बैरन द्वीप जो है भारत का बैरन द्वीप, इसका उद्भव ज्वालामुखी से हुआ है और यह द्वीप बंगाल की खाड़ी में है। यह भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका तैंतीस नंबर, किस भारतीय राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है?
तो इसमें ऑप्शन है मिजोरम, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय। आंसर आपका मणिपुर हो जाएगा। बांग्लादेश के साथ जो है वो पांच भारतीय राज्य सीमा लगते हैं, जो कि पांच में आपका एक तो असम हो जाएगा, दूसरा मिजोरम हो जाएगा, तीसरा त्रिपुरा हो जाएगा, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, असम, मिजोरम, मेघालय, असम, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा और एक हो गया पश्चिम बंगाल, जिसमें कि सबसे लंबी सीमा पश्चिम बंगाल से लगती है, सबसे लंबी सीमा। निम्न में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था नहीं है? तो इसमें से मानव अधिकार आयोग जो है वो संवैधानिक संस्था नहीं है। मानव अधिकार एक संवैधानिक नहीं है, निकाय नहीं है, यह एक संविधिक निकाय है। कैसी? संविधिक निकाय है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और जिसका गठन मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन द्वारा किया गया था, सॉरी तिरानवे द्वारा, तिरपन बोलते हैं, उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा किया गया था। निम्न में से कौन वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाएगा? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा भारत का राष्ट्रपति। जो भारत के राष्ट्रपति होंगे, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद वित्त आयोग के गठन के प्रावधान है और अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा दी गई प्रत्येक सिफारिशों को संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर रखवाता है। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रीय आपात की घोषणा को स्वीकृति हेतु संसद के समक्ष रखा जाना आवश्यक है एक माह के अंदर। अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार बाह्य युद्ध या फिर बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के आधार पर तथा मंत्रिमंडल के सिफारिश पर राष्ट्रपति आपात की उद्घोषणा करता है। राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के एक माह के अंदर इस पर संसद की स्वीकृति मिल जानी चाहिए। राज्य सरकारों को कृषि आय पर कौन सा नियत करता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका भारत का संविधान। देखिए, भारत का जो संविधान है वो सातवीं अनुसूची के तहत राज्य सूची में प्रतिष्ठित छियालीस तहत कृषि आय पर कर का उल्लेख है। ठीक है, कर का उल्लेख है। अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में करों का के, करों को केंद्र द्वारा लगाया एवं एकत्रित किया जाता है तथा केंद्र और राज्यों के मध्य वितरित किया जाता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 270, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 270 के तहत प्रावधानित है कि संघ सूची में निर्दिष्ट सभी कर और शुल्क भारत सरकार द्वारा लगाए और एकत्रित किए जाएंगे। इन्हें संघ और राज्यों के मध्य वितरित भी किया जाएगा। तो ऑप्शन 270 करेक्ट है। उनचालीस नंबर प्रश्न देखेंगे कि केंद्र और राज्य संबंधों से संबंधित सरकारिया आयोग ने अपना प्रतिवेदन किस वर्ष प्रस्तुत किया?
तो 1988 में। केंद्र और राज्यों के बीच मौजूदा व्यवस्था की कार्यप्रणाली के जांच के लिए सरकारिया आयोग का गठन 9 जून उन्नीस सौ तिरासी को किया गया। इन्होंने अपना प्रतिवेदन 1988 में प्रस्तुत किया और इस आयोग के जो सदस्य थे वो न्यायमूर्ति आर एस सरकारिया अध्यक्ष थे, श्री वी सुब्रमण्यम और डॉक्टर एस आर सेन थे। ये सभी इसके प्रमुख सदस्य थे। 40 नंबर प्रश्न देखेंगे, कह रहा है कि निम्न में से कौन सी एक याचिका अधीनस्थ न्यायालयों की कार्य पद्धति का परीक्षण करती है? तो उत्प्रेषण एवं प्रतिषेध, ऑप्शन नंबर सी। उत्प्रेषण एवं प्रतिषेध याचिकाएं अधीनस्थ न्यायालय के कार्य पद्धति का परीक्षण करती है। जब अधीनस्थ न्यायालय अपने कार्य पद्धति का जब अधीनस्थ न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर किसी विषय पर सुनवाई करता है तो ऊपरी न्यायालय जो होता है वो प्रतिषेध याचिका द्वारा मामले को अपने पास मंगा लेता है, जबकि यदि अधीनस्थ न्यायालय के अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर निर्णय दे दिया तो ऊपरी न्यायालय उत्प्रेषण याचिका के दौरान उत्प्रेषण याचिका के द्वारा उस निर्णय को रद्द कर मामले को अपने पास लेकर पुनः सुनवाई करता है। ठीक है, चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न देखेंगे कि कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। तो कार्यकारी न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है ये उच्च न्यायालय में की जाती है। कहाँ पे? उच्च न्यायालय में की जाती है। आर्टिकल 224, आर्टिकल 224 के तहत उच्च न्यायालय में बाहरी और कार्यकारी न्यायाधीशों का प्रावधान है। अनुच्छेद 224 का खंड एक, खंड एक के अनुसार यदि किसी उच्च न्यायालय के कार्य में किसी अस्थायी कार्य की वृद्धि के कारण या उसके कार्य के बकाया होने के कारण राष्ट्रपति को यह प्रतीत होता है कि उस न्यायालय के उस न्यायालय के जो न्यायाधीश की संख्या को बढ़ा देना चाहिए, तो राष्ट्रपति सम्यक रूप से अर्हित व्यक्तियों को दो वर्ष के अनाधिक की ऐसी अवधि के लिए नियुक्त करेगा। कौन? राष्ट्रपति। अगला प्रश्न आता है आपका बयालीस नंबर, ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत कौन सा नहीं है? तो ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत कोयला नहीं है। कोयला, पवन, पवन जो है पवन, सूरज की किरणें तथा बायोमास ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है पवन, जबकि कोयला, पेट्रोलियम, कोयला, पेट्रोलियम ऊर्जा का अनवीकरणीय स्रोत है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 21 जून को। 14 जून को याद रखिएगा विश्व रक्तदाता दिवस मनाते हैं। विश्व रक्तदाता दिवस 14 जून को मनाते हैं। 21 मार्च को 21 मार्च को मनाया जाता है विश्व वानिकी दिवस। 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस और 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाते हैं।
प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत कब हुई थी? तो प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत जो हुई थी वो 2014 में होती है। 2014 में प्रो कबड्डी की शुरुआत 2014 में प्रथम खेल आयोजन मुंबई में हुआ था। कहाँ पे? मुंबई में। Option number B. निम्नलिखित में से वायुमंडल किसकी सघनता में वृद्धि से अधिकतम ग्लोबल वार्मिंग हो सकती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता होने से क्या होता है कि ग्लोबल वार्मिंग हो सकती है। ऑप्शन नंबर सी। वायुमंडल के ताप में वृद्धि करने वाली प्रक्रियाओं को सामूहिक रूप से ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है और ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी गैस कार्बन डाइऑक्साइड है। क्ले कोर्ट तथा हार्ड कोर्ट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो क्ले कोर्ट और हार्ड कोर्ट का संबंध जो है वो टेबल टेनिस से है। किससे? सॉरी, टेबल टेनिस नहीं, लॉन टेनिस हो जाएगा, लॉन टेनिस से। क्ले कोर्ट और हार्ड कोर्ट का संबंध लॉन टेनिस से है। किससे? लॉन टेनिस से है। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य कौन करता है? तो भारत में शेयर बाजारों के मुख्य नियंत्रक का कार्य करता है सेबी। कौन करता है? सेबी करता है। सेबी का फुल फॉर्म है security exchange board of India. इसकी जो स्थापना है 12 अप्रैल 1988 को हुई थी। सेबी जो है, सेबी अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के तहत, सेबी अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के तहत वैधानिक मान्यता इसे 30 जनवरी उन्नीस सौ बिरानवे को प्राप्त होता है। इसका हेडक्वार्टर याद रखिएगा मुंबई में है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसका कार्य है प्रतिभूति बाजार में निवेशकों के निवेशकों के हितों का संरक्षण तथा प्रतिभूति बाजार को उचित उपायों के माध्यम से विनियमित एवं विकसित करना। और दूसरा काम है स्टॉक एक्सचेंज तथा किसी भी अन्य प्रतिभूति बाजार के व्यवसाय का नियमन करना। नेक्स्ट प्रश्न आता है 48 नंबर, सीबीएफसी का पूर्ण रूप है। तो सीबीएफसी का फुल फॉर्म पूछा गया है। तो सीबीसी का फुल फॉर्म है central board of film certification. Central board of central board of film certification, option number A, केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड, प्रमाणन board, option number A correct answer है। 49 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने ग्रामीण गरीबी उन्मूलन के लिए पूरा मॉडल अपनाने की वकालत की? पूरा मॉडल अपनाने की वकालत की। तो पूरा का सबसे पहले हम फुल फॉर्म पूछ देख लेते हैं कि पूरा का फुल फॉर्म क्या है। Provision of urban amenities to rural areas. क्या है? Provision provision of urban amenities to rural areas, इसका फुल फॉर्म है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने ग्रामीण गरीबी उन्मूलन के लिए पूरा मॉडल अपनाने का समर्थन किया। Doctor APJ Abdul Kalam, option number A.
पचास नंबर प्रश्न है कि देश तथा उसके राजधानी के संबंध में कौन सा विकल्प गलत है? वेनेजुएला की राजधानी, वेनेजुएला की राजधानी पूछे तो इसमें हो, एक मिनट, हाँ, वेनेजुएला की राजधानी काराकस, रोमानिया का बुखारेस्ट, बारबाडोस का ब्रिज टाउन, गैबोन का बंजुल। आपसे पूछा गया है गलत बताना है, तो इसमें गलत आपका डी हो जाएगा। गैबोन की राजधानी कहाँ हो जाएगी? गैबोन की राजधानी लिब्रेले हो जाएगी। गैबोन की राजधानी याद रखिएगा ली ब्रेविले है ना, ये हो जाएगी इसकी राजधानी। बाकी सभी सही है। भारत के किस राज्य में मोत्सी महोत्सव मनाया जाता है? मोत्सु महोत्सव। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, नागालैंड में। हार्नबिल तथा मोत्सु महोत्सव दोनों नागालैंड में मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि चोल साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार किस शासक के समय हुआ था? तो चोल साम्राज्य का जो सबसे ज्यादा विस्तार हुआ था वो राजेंद्र प्रथम के समय हुआ था। चोल साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में हुआ। वहीं बंगाल के शासक माहीपाल को पराजित करने के बाद राजेंद्र प्रथम ने गंगटो, गंगो, गंगकोड चोल की उपाधि धारण किया था, गंगेट चोल की उपाधि धारण किया था। किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को कटवाकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कृष्ण प्रथम। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था। एलोरा में चौंतीस शैलकृति गुफाएं हैं। इनमें से एक से जो बारह तक है ये बौद्ध से संबंधित है। ये प्रश्न पूछा जाता है कि ये किसका संबंध किससे है। तेरह से लेके जो उनतीस तक है ये हिंदू से संबंधित है, और तीस से लेके जो चौंतीस तक है ये ये देखेंगे तो तीस से चौंतीस तक जैन की गुफाएं हैं, जैन की गुफाएं हैं। तो इस तीनों वर्ड को आप ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। चौवन नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा वैदिक साहित्य नहीं है? तो वेद, उपनिषद, आरण्यक और पुराण, इस तीनों में आपका पुराण जो है वो वैदिक साहित्य नहीं है। वेद संहिता को कहा जाता है, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद सभी वैदिक साहित्य है, इसे श्रुति साहित्य भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? श्रुति साहित्य भी कहा जाता है। महाभिभाष सूत्र की रचना किसने किया? तो महाभिभाष सूत्र की रचना किया था वो था आपका वसुमित्र। किसने? वसुमित्र ने। बौद्ध धर्म के चौथे बौद्ध संगति कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन कश्मीर में होता है, जिसके प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसुमित्र की अध्यक्षता में होती है। गुजरात का अंतिम हिंदू शासक कौन था जो अलाउद्दीन खिलजी की सेनाओं का मुकाबला किया? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा कर्ण द्वितीय। कर्ण द्वितीय बघेल वंश का था, जो कि गुजरात का अंतिम हिंदू शासक था, जो अलाउद्दीन खिलजी की सेनाओं का मुकाबला किया था। ठीक है। सत्तावन नंबर है, दिल्ली सल्तनत के समय पेंशन विभाग को कहा जाता था। तो दिल्ली सल्तनत के समय जो पेंशन विभाग हुआ करता था उसको दीवान ए इस्तिहाक कहा जाता था, दीवान ए इस्तिहाक। वहीं दीवान ए मुस्तकराज वित्त विभाग को कहा जाता था, वित्त विभाग को दीवान ए मुस्तकराज कहा जाता था।
दीवान ए बंदगान जो कहा जाता था दास विभाग को, दीवान ए बंदगान दास विभाग को, और दीवान ए अर्ज सैन्य विभाग को कहा जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो बहमनी साम्राज्य का संस्थापक जो था अलाउद्दीन हसन शाह। अलाउद्दीन हसन शाह तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में हसन गंगू ने, किसने? हसन गंगू ने बहमनी राज्य की स्थापना किया और अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से सिंहासन पर बैठा और गुलबर्ग को अपनी राजधानी बनाया, जिसकी भाषा क्या थी? मराठी थी। नेक्स्ट प्रश्न आता है क्वेश्चन नंबर 59, निम्न में से कौन सा कालक्रम के अनुसार सही है? तो कालक्रम के अनुसार देखेंगे तो आपको याद होगा कि रामानुजाचार्य का जो समय था वो 1017 से लेके ग्यारह सौ सैंतीस तक था रामानुजाचार्य का। वहीं फिर आप देखेंगे सेकेंड रामानंद का अगर देखेंगे, पहला ऑप्शन से ही हम मैच करना स्टार्ट करते हैं, फिर देखेंगे रामानंद का कब से था तो बारह सौ निन्यानवे से लेके चौदह सौ ग्यारह तक था, चौदह सौ ग्यारह। फिर चैतन्य स्वामी की अगर हम बात करें, चैतन्य स्वामी चौदह सौ छियासी से, चौदह सौ छियासी से थे पंद्रह सौ तिरपन तक, पंद्रह सौ तिरपन तक। एंड गुरु नानक की बात करें अगर हम गुरु नानक की, तो इनका समय था चौदह सौ उनहत्तर से लेके पंद्रह सौ अड़तीस तक। इस तरीके अगर क्रम देखेंगे तो सबसे पहले रामानुजाचार्य होंगे, फिर रामानंद होंगे, फिर गुरु नानक, फिर चैतन्य स्वामी। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जहांगीर के समय प्रमुख चित्रकारों के विषय में कौन सा कथन सही है? तो दिया है कि मसूर मंसूर जानवरों और फूलों के चित्र बनाने में निपुण था। अब्दुल हसन एक छवि चित्रकार था। गोवर्धन साधु संतों एवं फकीरों के चित्र बनाने में निपुण था। तो इसमें से जो आंसर आपका हो जाएगा तीनों करेक्ट हो जाएगा, तीनों विकल्प जो है वो सत्य है। जहांगीर के समय प्रमुख चित्रकार के विषय में तीनों स्टेटमेंट आपका सही दिया हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है कि इकसठ नंबर, किस गवर्नर जनरल के समय नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया? तो नरबलि प्रथा की अगर हम बात करें तो लॉर्ड हार्डिंग के समय, लॉर्ड हार्डिंग के समय नरबलि प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया था। और इसके समय ही पहला आंग्ल सिख युद्ध 1845 से 46 में हुआ था, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध, इसमें अंग्रेज की विजय हुई थी। बासठ नंबर प्रश्न है कि मुस्लिम लीग का प्रथम वार्षिक अधिवेशन कब हुआ? तो मुस्लिम लीग का प्रथम वार्षिक अधिवेशन जो हुआ था वो 1907 में हुआ था, 1907 में। बात करते हैं अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना का, तो स्थापना इसका 1906 में हुआ था और 1907 में प्रथम वार्षिक अधिवेशन कराची में, कहाँ पे? कराची में, और 1908 में अमृतसर में हुई थी, 1908 में अमृतसर में।
इनकलाब जिंदाबाद का नारा आ, किसके द्वारा लिखा गया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का जो नारा है ये मौलवी हजरत मोहानी के द्वारा लिखा गया था, मौलवी हजरत मोहानी, हसरत मोहानी के द्वारा। जबकि भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों ने जो है दिल्ली के असेंबली में 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को बम फेंकते वक्त इस नारे का प्रयोग किया था। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किया गया था। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन 1936 में किया गया था। अप्रैल 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन हुआ, जिसके प्रथम अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती और महासचिव एन जी रंगा थे। फैजपुर में कांग्रेस सत्र के साथ अखिल भारतीय किसान सभा का भी दूसरा सत्र चला, जिसकी अध्यक्षता एन जी रंगा ने किया। ठीक है, पैंसठ नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? तो खिलाफत आंदोलन का समर्थन नहीं किया था वो थे आपके मदन मोहन मालवीय। सितंबर सितंबर 1920 सितंबर 1920 में कोलकाता में हुए कांग्रेस के अधिवेशन का प्रमुख मुद्दा जालियांवाला बाग हत्याकांड था और खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन में मदन मोहन मालवीय सम्मिलित नहीं हुए थे। उन्होंने इस आंदोलन में कांग्रेस की भागीदारी का विरोध किया और 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किया था। न्यू दिया हुआ है इसमें कि newton metre square gram KG per square निम्नलिखित में से किसकी एसआई इकाई है? तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, गुरुत्वाकर्षण का हो जाएगा। और बात करते हैं इसका जो वैल्यू होता है, इसका मान जो होता है newton metre per square KG per square sir minus के माइनस स्क्वायर का, तो इसका जो मान होता है six point six seven into ten to the power minus eleven. ठीक है, जो कि हेनरी कैवेंडिश के द्वारा दिया गया था। और इसका अगर बीमीय सूत्र देखेंगे तो बीमीय सूत्र भी पूछा जाता है, M minus one L three T minus two इसका बीमीय सूत्र होता है। निम्नलिखित में से किस जोड़े की दिशा हमेशा एक समान होती है? तो बल और त्वरण का, बल और त्वरण आंसर करेक्ट हो जाएगा। बल तथा त्वरण की दिशा हमेशा एक समान होती है। जिन भौतिक राशि में परिमाण तथा दिशा दोनों निहित होता है उन्हें क्या कहते हैं? सदिश राशि कहते हैं। आप जैसे कि बल हो गया, त्वरण, वेग, संवेग, है ना। अड़सठ नंबर है, निम्नलिखित में से कौन त्वरण के मान को गुरुत्व के कारण प्रभावित नहीं होती है? तो द्रव्यमान इसका करेक्ट आंसर होगा। किसी पिंड का द्रव्यमान इसके त्वरण के मान को गुरुत्व के कारण प्रभावित नहीं करता है। यही कारण है कि जब अलग-अलग द्रव्यमान की वस्तुओं को मुक्त रूप से नीचे छोड़ा जाता है तो उन पर द्रव्यमान की वस्तुओं को मुक्त रूप से नीचे छोड़ा जाता है तो उन पर द्रव्यमान, समान द्रव्यमान, समान त्वरण, सॉरी द्रव्यमान नहीं, समान त्वरण कार्य करता है, समान त्वरण कार्य करता है।
नेक्स्ट आपका 69 नंबर प्रश्न है कि निम्न परिस्थितियों में से किसमें कार्य नकारात्मक बल द्वारा किया जा किया गया है। तो इसमें दिया है कि जब कोई वस्तु बल की दिशा के लंबवत दिशा में स्थानांतरित होती है, जब वस्तु बल की दिशा में किसी कोण पर स्थानांतरित होती है, जब कोई वस्तु बल की दिशा के विपरीत दिशा में स्थानांतरित होती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, जब कोई वस्तु बल की दिशा के विपरीत दिशा में स्थानांतरित होती है। बल क्या है कि बल वह कारक है जो किसी वस्तु की विराम अथवा गति अवस्था में परिवर्तित करता है या परिवर्तन करने की प्रयास करता है। नकारात्मक बल वह होता है जब कोई वस्तु बल के विपरीत दिशा में स्थानांतरित होता है। तो option number C correct answer हो जाएगा। सत्तर नंबर प्रश्न है कि गति का पहला समीकरण निम्न में से किसके बीच संबंध दर्शाता है? वेग और समय के बीच। ऑप्शन नंबर जो करेक्ट हो जाएगा डी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। किसी वस्तु के वेग, त्वरण, समय तथा दूरी के बीच स्थापित संबंधों को गति समीकरण कहते हैं। गति के समीकरण का जो तीन रूप तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है v बराबर u plus A T, ठीक है। एक होता है v स्क्वायर बराबर u square plus two A S, दो हो गया। और तीसरा होता है s बराबर u t plus one by two A T का स्क्वायर। ये तीन समीकरण होता है जहाँ पे u पूछेंगे कि क्या है, तो u आपका प्रारंभिक वेग होगा, v आपका अंतिम वेग होगा, a आपका एक्सेलरेशन यानी त्वरण हो जाएगा। चलिए इकहत्तर नंबर प्रश्न देखते हैं, और s दूरी हो जाएगा, t समय हो जाएगा। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा तुलनात्मक रूप से ऊष्मा का कुचालक को दर्शाता है? तो ऊष्मा के कुचालक को दर्शाता है लेड और पारा, Pb और Hg, option number B. 25 degree Celsius पर विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? जल समुद्र जल समुद्री जल में बात कर रहा है, ध्वनि की चाल 1531 मीटर पर सेकेंड होती है। हवा में ध्वनि की चाल 346 मीटर पर सेकेंड होती है। इसमें केवल आपका एक ही जो है यही कथन सही है। 25 डिग्री सेल्सियस 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि की चाल समुद्री जल में 1531 मीटर पर सेकेंड होती है और कथन सिर्फ एक सही है। जबकि हवा में ध्वनि की चाल तीन सौ तैंतालीस दशमलव फिफ्टी नाइन, तीन सौ तैंतालीस दशमलव फिफ्टी नाइन मीटर पर सेकेंड होती है, इसलिए आपका दूसरा गलत है। रेत और चीनी का मिश्रण डैश का एक उदाहरण है। तो देखिए रेत और चीनी का मिश्रण जो है ये बीजातीय मिश्रण है, बीजातीय मिश्रण।
कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल में होते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल में जो होता है कितना अणु होगा? Six point zero two two into ten to the power twenty three अणु। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। विलय और विलायक के समांग मिश्रण क्या कहलाता है? तो विलय और विलायक के जो समांग मिश्रण होते हैं उसे विलयन कहते हैं। क्या कहते हैं? विलयन कहते हैं। जब दो या दो से अधिक पदार्थ के समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं, जैसे आप चीनी को पानी में घोला जाता है उसे विलयन कहते हैं, और विलयन में जो पदार्थ अधिक मात्रा में होता है उसे विलायक तथा जो कम होता है उसको विलय कहते हैं। किसी परमाणु के कक्ष में समायोजित किए जा सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या को किस सूत्र द्वारा दर्शाया जाता है? तो इस प्रश्न का आंसर होगा टू एन स्क्वायर से। बोरवरी थ्योरी के अनुसार, बोरवरी थ्योरी के अनुसार अगर किसी परमाणु की विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगाने वाले इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या टू एन स्क्वायर होती है, जहां एन क्या है? कक्षा की संख्या। प्रोटेमियम में कितने न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं? तो प्रोटेमियम में जो है वो जीरो, कितने जीरो न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं। प्रोटेमियम जो है हाइड्रोजन का सबसे स्थिर समस्थानिक माना जाता है। इसके नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है। मूल हाइड्रोजन के परमाणु एकल इलेक्ट्रॉन द्वारा परिचालित एकल प्रोटॉन को प्रोटेमियम कहा जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस नियम के अनुसार स्थिर तापमान पर गैस का आयतन दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है? तो P डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वन भी के, है ना। तो ये बॉयल के अनुसार होगा, बॉयल के नियम के अनुसार, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो ये क्या करता है कि नीले लिटमस को, नीले लिटमस को लाल कर देता है। कॉपर सल्फेट का जलीय विलयन अम्लीय होता है क्योंकि इसका जल अपघटन हो जाता है, जिसके फलस्वरूप यह नीले लिटमस को लाल कर देता है। अस्सी नंबर प्रश्न देखेंगे कि रसायन वैज्ञानिक जॉन डोबेराइनर ने उत्प्रेरक के रूप में सबसे पहले किस तत्व का अवलोकन किया था? तो डोबेराइनर जो है इसने सबसे पहले PT, PT option number D, किसने? प्लेटिनम, पीटी मतलब प्लेटिनम का, प्लेटिनम का उत्प्रेरक के रूप में अवलोकन किया था। समांतरिक की खोज की जिस, जिससे तत्वों को आवर्त सारणी का विकास हुआ। अगला प्रश्न है इक्यासी नंबर कि निम्नलिखित में कौन सा कवक डबल रोटी के निर्माण में प्रयोग किया जाता है? तो डबल रोटी के निर्माण में सैक्रोमाइसिस, सैक्रोमाइसिस का उपयोग किया जाता है। कवक में संचित भोजन ग्लाइकोजन के रूप में रहता है और इसकी कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है। नेक्स्ट है कि प्रयोगशाला में प्रयोग होने वाले लिटमस पेपर किस लाइकेन से प्राप्त होते हैं? तो यह जब प्राप्त होता है रोसेला से, ऑप्शन नंबर डी। प्रयोगशाला में प्रयोग होने वाला लिटमस पेपर रोसेला नामक लाइकेन से प्राप्त होता है, जबकि लोबेरिया, इरवेनिया और रोमेनिला आदि लाइकेन का उपयोग इत्र बनाने में किया जाता है। ये तीनों जो है आपका इत्र बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन से ऊतक का अंतरकोशिकाएं क्षेत्र बड़ा होता है? तो पैरेन्काइमा का। पैरेन्काइमा ऊतकों में सभी कोशिकाएं समव्यासी तथा पतली भित्ति युक्त होती है। मृदुदक कोशिकाएं अंडाकार, गोलाकार और बहुमुखी होती है। कोशिकाओं के बीच में अंतरकोशिकीय क्षेत्र बड़ा होता है। निम्नलिखित में कौन सा जीव अत्यल्प विकसित बच्चों को जन्म देती है? तो कंगारू जो है, कंगारू ये अत्यल्प विकसित बच्चों को जन्म देती है। कंगारू ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला एक स्तनधारी पशु है जो यहाँ का राष्ट्रीय पशु भी है। निम्नलिखित में किस पशु में छोटी आंत सबसे छोटी होती है? तो शेर में। शेर में जो है वो शाकाहारी की अपेक्षा मांसाहारी जंतु में आंत छोटी होती है और शाकाहारी में सेलुलोज के पाचन से ज़्यादा समय लगता है क्योंकि एंजाइम जुगाली करने वाले जीवाणु द्वारा निर्मित होता है। ठीक है, छियासी नंबर प्रश्न देखेंगे। निम्नलिखित में से किसकी तुलना सैनिकों से की जा सकती है? तो श्वेत रक्त कोशिकाओं का, डब्ल्यूबीसी का इसलिए किया जाता है। श्वेत रक्त कोशिका जो है वो मानव शरीर में सहज प्रतिरक्षा प्रणाली का महत्वपूर्ण घटक है और इन्हें ल्यूकोसाइटस भी कहते हैं। ये शरीर के संक्रामक रोगों और बाह्य पदार्थ से रक्षा करने में हमारी मदद करता है और इसकी तुलना शरीर में रोगों से लड़ने वाले सैनिक के रूप में की जाती है। सतासी नंबर मैचिंग करने वाला है तो इसे मैच कर लेते हैं। यूक्ले यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस जो है वो अमृत अ, कैसा है? अमृतबीजी होगा, अमृतबीजी, ऑप्शन नंबर ए का एक ही सही है। उसके बाद साइकस, साइकस जो हो जाएगा अनावृतबीजी हो जाएगा। फर्न आपका टेरिडोफाइटा हो जाएगा, टेरिडोफाइट। और क्ले क्लेमीडोन क्लेमिडोमोनास, कैलेडिमोनास जो है ये शैवाल है। तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा एक चार दो तीन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। परिपक्व शुक्राणु का उत्पादन कहाँ होता है? तो परिपक्व शुक्राणु का जो उत्पादन होता है वो वृषण में होता है। पुरुषों में शुक्रमान शुक्राणु का उत्पादन वृषण में होता है और शुक्राणु का कार्य निषेचन की क्रिया के दौरान अंडाणु कोशिकाओं का निषेचित करना होता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग कवक द्वारा नहीं होता है? तो कवक के द्वारा जो है वो पेचिश नहीं होता है। दाद, दमा, एथलीट फूड, गंजापन सभी कवक से उत्पन्न होने वाला रोग है, जबकि पेचिश, मलेरिया, पेचिश, मलेरिया ये सभी जो आपका हो जाएगा, पेचिश, मलेरिया हो गया, पायरिया, निंद्रा रोग प्रोटोजोआ द्वारा उत्पन्न होता है। ठीक है, प्रोटोजोआ द्वारा होने वाला रोग का एक ट्रिक भी आप याद रखिएगा, पापा काम पर सोते हैं, ये इसका ट्रिक है, याद रखिएगा, ठीक है। अब बताते हैं, पापा से हो जाएगा आपका पायरिया, ठीक है, और काम, काम से आपका का, का से हो जाएगा कालाजर, कालाजर, म से हो जाएगा मलेरिया, प से हो जाएगा यहाँ पे, पे पेचिस, है ना, पेचिस हो जाएगा, और सोते से हो जाएगा निंद्रा रोग, और है से हाथी रोग, हाथी पाँव, हाथी पाँव जिसको बोलते हैं वो हो जाएगा। अना उसके बाद है अमृत बीजों के प्रजनन अंग पौधे के किस भाग में स्थित होता है? तो अमृत बीजों के प्रजनन अंग पौधे के किस भाग में स्थित होता है? इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा फूलों में। अमृत बीजों के प्रजनन अंग फूलों में स्थित होता है और इसके अंतर्गत उन पौधों को सम्मिलित किया जाता है जिनके बीज सदैव फल के अंदर होते हैं। ये साग, झाड़ी तथा वृक्ष तीन प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट आता है प्रश्न आपका, सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क द्वारा जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट कितने मानक आधार पर की जाती है? तो हैप्पीनेस इंडेक्स जो है वो छः आधार पर किया जाता है। छः आधार क्या है? प्रति व्यक्ति जीडीपी, प्रति व्यक्ति जीडीपी, सामाजिक सहयोग, स्वस्थ जीवन प्रत्याशा, जीवन विकल्पों के चयन की स्वतंत्रता, उदारता और छठा है भ्रष्टाचार का बोध। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम तथा काम के बदले अनाज कार्यक्रम का संबंध किस पंचवर्षीय योजना से है? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना से। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम तथा काम के बदले अनाज कार्यक्रम का संबंध पांचवी पंचवर्षीय योजना से है। इस योजना में पहली बार गरीबी और बेरोजगारी पर ध्यान दिया गया और इस योजना का जो बीस सूत्री कार्यक्रम था 1975 में इसकी शुरुआत हुई थी। आय के वितरण में व्याप्त विषमताओं को प्रदर्शित करने वाले वक्र को क्या कहते हैं? आय के वितरण में व्याप्त विषमताओं को प्रदर्शित करने वाले वक्र को कहा जाता है लॉरेंज वक्र। क्या कहा जाता है? लॉरेंज वक्र कहा जाता है। और लॉरेंज वक्र जो है अधिक विषमताओं की माप करता है, अधिक विषमताओं की माप भी करता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में किस समिति का संबंध हथकरघा के विकास से है? तो मीरा सेठ समिति, मीरा सेठ समिति का संबंध जो है वो हथकरघा विकास से है। वहीं आप पूछेगा कि महाजन समिति का संबंध किससे है, तो ये चीनी उद्योग से है महाजन समिति। एंड भंडारी समिति का उद्योग क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के पुनर्स्थापन पुनर्संरचना से है और सरकारिया समिति केंद्र राज्य संबंध से है। भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो 1985 में। भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना 1985 में की गई थी। अब यहाँ पे मैथ का प्रश्न आता है, इसे आप लोग सॉल्व कीजिएगा, बाकी हम आंसर बता देते हैं। श्रेणी पाँच बीस अस्सी डैश इक्यावन सौ बीस में कितने पद होते हैं? तो इसका आंसर आपका छः हो जाएगा, ठीक है।
अगला प्रश्न है आपका संतावन संतानवे नंबर कि बिना रुके एक आदमी किसी निश्चित दूरी को 42 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से तय करता है और रुक रुक कर उसी दूरी को 28 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से तय करता है। ज्ञात करो कि वह प्रति घंटा कितने मिनट रुकता है। तो 20 मिनट प्रति घंटा, 20 मिनट प्रति घंटा। एक परीक्षा में 35 प्रतिशत छात्र गणित में फेल हुए, 25 प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में फेल हुए, 10 प्रतिशत छात्र दोनों विषय में फेल हुए, तो कितने प्रतिशत दोनों में पास हुए? तो इस प्रश्न का जो सिंपल आंसर आप देखेंगे तो आंसर हो जाएगा आपका 50 परसेंट। कितना? 50 परसेंट। नाइन्टी नाइन नंबर है, एक आदमी दूध को क्रय मूल्य पर बेचने का वादा करता है परंतु वह इसमें पानी मिलाता है और 25 परसेंट लाभ कमाता है। मिश्रण में पानी का प्रतिशत ज्ञात करें तो मिश्रण में पा, पानी का परसेंट 20 परसेंट हो जाएगा। एंड आज का लास्ट प्रश्न है आपका कि तीन बटा चार समय में बी से आधा काम करता है। ए तीन बटा चार समय में बी से आधा काम करता है। दोनों साथ मिलकर काम को 18 दिन में पूरा करते हैं। ज्ञात कीजिए कि बी अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा? तीस दिन में करेगा। Option number B, sorry option number A, तीस दिन। तो ये था आपका सेट नंबर फोर जो कि EduTeria का था, यहाँ पे आज समाप्त हो गया है। और मैं आपको बता दूं कि Gyan Bindu का जो ऑफलाइन ऑनलाइन वाला है आज तो नहीं होगा क्योंकि वो एक दिन एक दिन बीच करके आता है। तो आज आपका जो वर्दी लेके रहेंगे सीरीज जो था पंद्रह सेट का, उसका आज हम पाँच या छः नंबर सेट है उसे भी करवा देंगे आज, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि आज से हमने स्टार्ट किया है शॉर्ट शॉर्ट्स वीडियो में आपका जो करंट अफेयर होगा डेली का वो, ठीक है, डेली का जितना भी करंट अफेयर होगा आपको शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप लोगों को वो सीरीज़ हमारा पसंद आएगा, इसी चैनल पे अपलोड है वो, आप लोग जाके देख सकते हैं शॉर्ट्स Playlist में। अगर पसंद आएगा तो कमेंट कीजिएगा तो उसे हम रेगुलर रखेंगे, अगर नहीं ज़रूरी नहीं है कमेंट तो कमेंट कर दीजिएगा, उसे हम बंद कर देंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।